The reason for replacement of estrous cycle by menstrual cycle in the course of human evolution? ये सही जवाब सवाल पूछा आपने। सुनो, मेंस्ट्रुअल, ध्यान से सुनिएगा, मेंस्ट्रुअल साइकिल में कॉप्यूलेशन या सेक्सुअल इंटरकोर्स जो है that is permitted by the female any time during the cycle, इसमें कोई हीट पीरियड नहीं है। अब आप सोचिए, आज से करोड़ों साल, लाखों साल पीछे चले जाते हैं, ह्यूमंस का केस हम डिस्कस करते हैं। अगर ह्यूमंस में भी ईस्ट्रस साइकिल होता, मतलब ह्यूमन फीमेल का पूरे साइकिल का कोई एक दिन या दो दिन ही होते जब वो मेल को सेक्सुअल इंटरकोर्स के लिए परमिट करती, अलाउ करती, तो इसका नुकसान क्या था? इसका नुकसान ये होता कि परिवार नहीं बन पाते, इमोशंस नहीं जुड़ पाते, संबंध नहीं बन पाते, because mail की सेक्सुअल नीड्स जो है, सेक्सुअल जरूरतें हैं, वो रेगुलर हैं। Male would have been wandering here and there in search of sexual partners. Male तो हर समय कोई नया फीमेल पार्टनर ढूंढता रहता है जिसके साथ वो सेक्सुअल रिलेशंस बना सके, क्योंकि जो फीमेल उसके साथ उसके घर में रह रही है वो तो हीट पीरियड में नहीं है, अगर वो ईस्ट्रस साइकिल की बात करें। लेकिन मेंस्ट्रुअल साइकिल हो जाने से क्या हुआ, one male, one female, they are living together, sexual needs of the male are satisfied from the same female. Same female एक मेल के साथ कॉपुलेट कर रही है, उसके गैमीट्स रिसीव कर रही है, प्रेग्नेंट होती है। प्रेग्नेंट जब वो होती है तो जो बच्चा उसके यूट्रस में, उसके गर्भ में है, जिस मेल के साथ वो रह रही है वो उसका पिता कहलाएगा। Because mail को पता है that I have been living with this females और ये मेरा ही बच्चा है, वो उसे अपने पिता होने का दर्जा देगा, उसे अपना बच्चा मानेगा। समझिएगा इस बात को ध्यान से। तो मेल फीमेल में रिश्ते बने, संबंध बने, परिवार बने, माता पिता बच्चे भाई बहन, ये रोल्स बने। मेल जो है टॉलर है, स्ट्रॉन्गर है, मस्कुलर है। Male will be go moving out of the home base in search of the food. हमें बाइपीडल लोकोमोशन आ गया, दो टांगों पे हम खड़े हो गए, बाइपीडलिज्म है ना ह्यूमंस में, दो हाथ फ्री हो गए, जंगल में बाहर भोजन की तलाश में मेल जाएगा, अपना पेट भरेगा, उसके हाथ फ्री हैं, भोजन पकड़ के वो वापस घर पे लेके आएगा, अपनी प्रेग्नेंट पत्नी के लिए, बुजुर्ग माँ बाप के लिए या छोटे बच्चों के लिए उनका पेट भरेगा, जिसके कारण इमोशंस हुए, शेयरिंग हुई, परिवार बने। तो अगर ईस्ट्रस साइकिल ही रहता ह्यूमंस में, परिवार जैसी चीज नहीं बन पाती। क्यों? क्योंकि then male would have been copulating with n number of females, monogamous relations होते ही नहीं, कौन किसका पिता है, किसी का भाई है, बच्चा है, ये सब चीजें नहीं बन पाती। तो ईस्ट्रस साइकिल की जगह मेंस्ट्रुअल साइकिल आ जाने से परिवार बने। एक चीज और, ह्यूमंस ऐसे एनिमल्स हैं जिनमें बाइपीडल लोकोमोशन है एंड फ्रंटल मेटिंग होती है, सामने से मेटिंग करते हैं, आंखों से, आंखों के जरिए इमोशंस शेयर होते हैं। एनिमल्स में क्या है, the male approaches the female from behind, eye to eye contact नहीं हो रहा, इमोशंस शेयर नहीं हो रहे। इसलिए ह्यूमंस के केस में सेक्सुअल इंटरकोर्स के समय पे इमोशंस, लव, प्लेजर, ये सब फीलिंग्स भी शेयर होती हैं। Is it clear?